जय माता दी दोस्तों, हैप्पी Navratri आप सभी को हमारी तरफ से, हमारे पूरे परिवार की तरफ से Navratri की बहुत सारी शुभकामनाएँ। माता रानी सबकी मनोकामना पूरी करें। तो चलिए आज हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं बहुत ही धमाकेदार टिप्स है, जिसको आप लोग ज़रूर एक बार फुल वॉच करना। क्या होता है, हमारे घर में जो मूर्तियाँ होती हैं, पीतल की हों या एलुमिनियम की हों या चांदी की हों, इनको साफ़ करने के लिए हम बहुत ही समस्या आती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मूर्तियाँ गंदी हो जाती हैं तो पूजा करते हैं, डेली ही साफ़ करते हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभी होता है कि मूर्तियों को हम अच्छे से साफ़ करते हैं। जैसे Navratri हो गई, Navratri में हम मूर्तियों को अच्छे से क्लीन करते हैं। तो उसके लिए हम ले करके आए हैं, बहुत ही यूजफुल टिप्स है, आप लोग ज़रूर एंड तक देखना। तो क्या होता है, कोलगेट जो होता है, कोलगेट से हम आज आप लोगों को दिखाएंगे कि मूर्ति में हम कुछ नहीं लगाएंगे, सिर्फ कोलगेट से ही मूर्ति को साफ़ करेंगे और ये बहुत अच्छे से साफ़ हो जाती है, बिल्कुल नई जैसी हो जाएगी, जैसे लगेगा कि हम मार्केट से अभी-अभी ख़रीद के लाए हैं। तो हाँ, आप लोग कहाँ-कहाँ से वीडियो देख रहे हैं, किस गांव किस शहर से, मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इस Navratri आप लोग भी मूर्तियों को इसी तरह से चमका सकते हैं, जो कि बिल्कुल देख सकते हैं कितनी गंदी मूर्तियाँ हमारी हो गई थी और देखिए साफ़ करें हैं तो उसके उससे हमारी मूर्तियाँ एकदम चमक गई हैं। तो इसमें हम बहुत ही सीक्रेट चीज़ मिलाएंगे, तो आप लोग अंत तक ज़रूर देखते रहिए। और इसी कोलगेट से ही साफ़ करेंगे तो देख सकते हैं कितनी अच्छी से हमारी मूर्ति एकदम नई सी हो गई है। तो चलिए फिर देर ना करते हुए शुरू करते हैं। एक कटोरी ले लीजिए, उसमें हम ले लेंगे एक चम्मच जो हमारा मीठा सोडा होता है खाने वाला, इसको ले लेंगे। और इसके बाद में हमें इसमें कोलगेट जो होता है इसको हम पेस्ट को डाल देंगे। इसमें वाइट वाला ही चाहिए, इससे बहुत जल्दी से क्लीन होगा। तो इसमें हम आधे चम्मच के करीब कोलगेट डाल देंगे। हमारी बड़ी मूर्ति है, दो मूर्तियां हैं, इसलिए हम थोड़ा ज़्यादा ले रहे हैं। अगर आप कम छोटी मूर्ति है तो आप कम से भी साफ़ कर सकते हैं। अब इसमें हम दो तीन बूंद पानी डाल देंगे, जिससे कि इसका हम पेस्ट बना सकें, अच्छे से घुल जाए ये। तो अच्छे से इसको पहले मिक्स कर लेते हैं। कोई भी साफ़ ब्रश ले लीजिए, क्योंकि जब हम मूर्ति साफ़ करते हैं तो हर चीज़ साफ़ सफाई का बहुत ध्यान रखना चाहिए। बाकी अन्य चीज़ों को साफ़ करने के लिए आप कोई भी ब्रश यूज कर सकते हैं, लेकिन मूर्ति साफ़ करने के लिए नया ब्रश होना चाहिए। तो देख सकते हैं ये ब्रश हमने ले लिया है, ब्रश से इसका पेस्ट बना करके तैयार कर लिया। अब हमें कुछ नहीं करना है, ना हमें रगड़ना पड़ेगा, ना हमें कोई मेहनत करनी पड़ेगी और हमारी मूर्ति बहुत जल्दी साफ़ हो जाएगी। तो देख सकते हैं ये एल्युमिनियम की मूर्ति है, एकदम काली हो चुकी है। तो इसको हम किस तरह से, बस इसी तरह इसका पेस्ट लगा करके इसको हम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। और जब तक कि इसको इधर रख देंगे तब तक हम दूसरी मूर्तियों में भी यही पेस्ट पूरे पे लगा देना है, ब्रश की सहायता से लगा देंगे और लगाने के बाद में साफ वाटर से धुलेंगे। तो इस तरह से पहले पूरी मूर्ति पे हम ये पेस्ट लगा करके तैयार कर देते हैं। मतलब कभी भी मूर्ति साफ़ करें तो इस तरह से साफ़ करेंगे तो आपकी मूर्ति बहुत जल्दी साफ़ हो जाती है और बहुत अच्छे से चमक आती है, जो कि हमें देखने में भी बहुत सुंदर लगता है, क्योंकि माता जी की मूर्ति है तो इसको अच्छे से क्लीन करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस तरह से मैं साफ़ कर रही हूँ। तो देखिए ब्रश से पूरे पे लगा देना, फिर थोड़ा थोड़ा पानी लेते हुए इसको हम धीरे धीरे रगड़ देंगे और इससे जितना पेस्ट लगा है जैसे सूख जाता है तो वो उसको हम पानी लगा करके धुलेंगे और फिर इसको साफ़ पानी से, दो तीन पानी से आप इसको धुल दीजिए। ब्रश की सहायता से थोड़ा थोड़ा रगड़ते जाइए और फिर देखेंगे आपकी मूर्ति एकदम नई जैसी हो जाएगी। बिल्कुल चमक इसमें इतनी अच्छी आती है जैसे लगता है कि अभी अभी हम इसको मार्केट से ले करके आए हैं। और है ना, हमारा एक भी पैसा इसमें नहीं लगेगा और ऐसे साफ़ कराते हैं तो बहुत पैसे भी लगते हैं और हमारा समय भी बहुत ज़्यादा लग जाता है, क्योंकि अगर हम कोई और चीज़ नींबू तो लगा नहीं सकते हैं, क्योंकि नींबू माता जी के नवरात्रों में कहते हैं नींबू नहीं खाना चाहिए, तो इसलिए मैं नींबू नहीं लगा रही हूँ, सिर्फ इसी से साफ़ करूँगी। अब ये हमारी जो पीतल वाली है इसमें लग रहा था थोड़ा सा और हमें, तो इस पर हम थोड़ा सा कोलगेट और लगा देंगे। लगाने के बाद में आप अच्छे से ब्रश से इसको थोड़ा सा रगड़ दीजिए, क्योंकि जो हमारी वो बड़ी वाली मूर्ति है तो साफ़ हो गई। ये देख सकते हैं कितने अच्छे से क्लीन हो गई, एकदम काली थी, एकदम साफ़ हो गई। अगर लगे कि अभी भी गंदी है तो थोड़ा सा कोलगेट और लगा करके आप इसको चमका सकते हैं। फिर इसको सूती कपड़ा ले लीजिए साफ़, उससे इसको साफ़ कर दीजिए, पानी पोंछ दीजिए, तो देखेंगे आपकी मूर्ति देख सकते हैं आपके सामने ही रिजल्ट है, कितनी अच्छी से ये मूर्तियाँ हमारी सारी चमक गई हैं। आप भी इसी तरह अपनी माता जी की मूर्तियों को साफ़ कर सकते हैं। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को ये टिप्स अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपनों के साथ शेयर करें। तो देख सकते हैं कितनी अच्छे से चमक आ गई है, एकदम नई जैसी हो गई है, कहीं भी इसमें कोई गंदगी नहीं दिख रही है, देखने में ही लग रहा है कि एकदम चांदी की मूर्ति है हमारी। तो इस तरह से आप भी अपनी मूर्तियों को चमका सकते हैं। तो अगली हमारी बहुत ही यूज़फुल टिप्स है जिसको आप बहुत ध्यान से देखना, क्योंकि Navratri में हर किसी के साथ में ऐसा होता है कि Navratri की तैयारी हम बहुत ज़ोरों शोरों से करते हैं। तो आज फर्स्ट नवरात्र है, वीडियो मैंने कल ही बनाया था, लेकिन आज हम वीडियो को अपलोड करेंगे। तो देख सकते हैं हमारी माता रानी एकदम साफ़ सुथरी हो चुकी हैं। अब इनको हम पानी सारा सुखा करके उसके बाद में हम मंदिर में स्थापित करेंगे। तो छोटी सी टिप्स है, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल है। सिर्फ कोलगेट से मैंने साफ़ किया है और इसमें कोई चीज़ नहीं मिलाई है। अगर हम इसमें कोई और चीज़ मिलाते तो ये उतना का, काम नहीं करेगा जितना सिर्फ कोलगेट से ही आप साफ़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप लोगों के सामने रिजल्ट है। इसी तरह आप भी अपनी मूर्ति को चमका सकते हैं। इसी तरह हम क्या करेंगे, जैसे कि हमारा ये तांबे का बर्तन होता है, इस पे भी आप कोलगेट लगा दीजिए और पूरे पे इस पे तो बिल्कुल कुछ नहीं करना पड़ेगा, रगड़ना भी नहीं पड़ेगा। इस तरह से पेस्ट को हम जिस तरह से अपने दांतों पे अप्लाई करते हैं, लगाते हैं, उसी तरह इस पर लगा देना है फैला करके। और फिर पाँच मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए। मैं बड़े लोटे पे लगा कर रखी थी और इस पर तुरंत लगा करके धुला है। तो इस तरह से लगा करके इसको पाँच मिनट के लिए आप छोड़ देंगे तो देखेंगे आपका लोटा एकदम चमक जाएगा, क्योंकि पूजा के बर्तन जब साफ़ सुथरे होते हैं तो पूजा करने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरह से देख सकते हैं हल्के हाथों से इसको थोड़ा सा रगड़ देंगे तो ये लोटा हमारा थोड़ा सा पिचका हुआ है इस वजह से जगह जगह से, तो इसलिए ये इतने अच्छे से नहीं दिखाई देगा। तो इस तरह से हमने देखिए पहले उसमें लगा करके रख दिया था, तो ये बड़े वाला लोटा हमारा, और इसी तरह आप अंदर भी लगा देंगे कोलगेट तो उससे बहुत जल्दी से साफ़ हो जाएगा। तो अगली टिप्स हमारी है कि मूंगफली के दाने के छिलके हम किस तरह से हटाएं कि हमें बिना मेहनत के मूंगफली के दाने छिलके हट जाएं। तो इस तरह से गैस को जला लीजिए, गैस पे हम कढ़ाई रख देंगे, इस पर हम थोड़ा सा इसको रोस्ट करेंगे और रोस्ट कर करने के बाद में आप देखेंगे हम ऐसी टिप्स लेकर के आए हैं जिससे कि छिलका एक मिनट में सारा निकल जाएगा, बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा आपका। क्योंकि छिलका ऐसे अगर निकालते हैं तो पूरे घर में ये फैलता ज़रूर है, इतना हल्का होता है। तो इसके लिए चाहिए हमें सूती कपड़ा। रोस्ट करने के बाद में कोई भी सूती रुमाल ले लीजिए और उसको इस तरह से हम पलट देंगे। पलटने के बाद में हल्के हाथों से, हल्का गर्म होता है तभी इसको हम इस प्रोसेस को करेंगे, जिससे कि हमारा छिलका बहुत अच्छे से छूट जाए। तो इस तरह से रगड़ते हुए सारा छिलका ये देखेंगे आप बिल्कुल तुरंत में छूट गया है। अब इसको हमें अलग कैसे करना है ना, हमें एक डलिया ले लीजिए जिसमें बड़े छेद होते हैं, या तो छन्नी होती है जिससे हम पूड़ियाँ तलते हैं, उससे भी आप छिलका निकाल सकते हैं। तो इस तरह से देख सकते हैं, इस तरह से हमने इसको हल्का सा हिला दिया है और उसके बाद में आप देख सकते हैं एक आध दाने रह गए हैं, उसको आप हाथ से छुड़ा सकते हैं, नहीं तो कपड़े में ही अच्छे से रगड़ देंगे तो बहुत जल्दी से छूट जाएगा। और डलिया से सारा छिलका देखिए नीचे हो गया है, कितना ढेर सारा छिलका निकला है। उम्मीद करती हूँ आज की टिप्स आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना। तो आज हमने माता रानी की पूजा की है, उसकी छोटी सी क्लिप आप लोगों के साथ शेयर की है। जय माता दी, हैप्पी Navratri. फिर मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट टिप्स के साथ में। तब तक के लिए thanks for watching, धन्यवाद।